गुड मॉर्निंग फ्रेंड्स, मेरा नाम है सुशांत कश्यप और आप पढ़ रहे हैं पावर पॉइंट स्टडी। इसमें हम पढ़ेंगे lucent. क्या पढ़ेंगे? lucent. ठीक है, lucent कौन सा भाग? चार। ठीक है, lucent के भाग चार में क्या पढ़ेंगे? पुरातत्व संबंधी सभ्यता। ठीक है, किससे पढ़ेंगे? पुरातत्व संबंधी सभ्यता के बारे में हम पढ़ेंगे। क्या हुआ? पुरातत्व संबंधी सभ्य मतलब lucent इतिहास के बारे में, सामान्य ज्ञान के बारे में किस तरीके से पता चलता है। देखो पहला पॉइंट तो अपन का हो गया था अभिलेखों के माध्यम इतिहास को जानने के स्रोत से। ठीक है, उसके बाद अपन ने पढ़ा था भारत पर अब अरबों का आक्रमण, विदेशी शक्तियों से मिल गई मिली जानकारी। अब पढ़ेंगे अपन पुरातत्व संबंधी सब सभ्य। ठीक है, इसमें क्या होगा? इसमें हम पुरातत्व मतलब कौन से अभिलेखों के द्वारा, इसमें क्या होते हैं? अभिलेख, अभिलेख और नंबर दूसरा सिक्के। इन दो माध्यम के द्वारा हम इन चीज़ का पता लगाया जाता है। ठीक है, सबसे प्राचीन अभिलेख कौन सा था? अभी अभिलेख के बारे में अपन पढ़ेंगे। सबसे प्राचीन अभिलेख, ठीक है, सबसे प्राचीन अभिलेख अभिलेख था एशिया का माइनर। ठीक है, जिसको सबसे प्राचीन अभिलेख किसको कहा गया? एशिया के माइनर, एशिया। ठीक है, सबसे प्राचीन अभिलेख एशिया का माइनर, जिसको एशिया का माइनर का बो, बो, बोगाज कोई, बोगाज कोई को सबसे प्राचीन अभिलेख कहा गया है। इसमें चार देवताओं के बारे में दिया। कितने? चार देवता। ठीक है, किसके किस कौन कौन से? इंद्र देवता, मित्र देवता, वरुण, ठीक है, और नासत, नासत्य। ठीक है, इन चार देवताओं के बारे में किसमें कहा गया? सबसे प्राचीन अभिलेख में कहा गया।
सबसे प्राचीन अभिलेख के बारे में किस किसमें कहा गया? एशिया माइनर और बोगाज। ये सबसे खराब हो गया मार्कर, ठीक है। इसमें चार देवता है, जिसमें इंद्र देवता, मृत्यु देवता, वरुण देवता और नासत्य देवता के बारे में कहा गया। इसके बाद कौन सा अभिलेख मिला? हाथी कुंड। कौन सा? हाथी गुफा अभिलेख, हाथी गुफा अभिलेख। इसके बाद कौन सा मिला? हाथी गुफा अभिलेख। ये किसने बनवाया था? ये कलिंग के राजा। किसके? कलिंग के राजा, जिनका क्या नाम था? कलिंग के राजा खारखेल। कलिंग के राजा खारखेल ने इस अभिलेख को बनवाया था, ठीक है। कलिंग के राजा खारखेल ने इस अभिलेख को बनाया था। यह भारतवर्ष का, इसमें किसका? भारतवर्ष का उल्लेख है। किसका? भारत वर्ष का उल्लेख, उल्लेख है इसमें। किसमें? भारतवर्ष का उल्लेख है, ठीक है। इसके बाद ये दो हो गए। इसके बाद कौन सा अभिलेख मिला? नासिक का अभिलेख। तीसरा नासिक का अभिलेख, ठीक है। कौन सा अभिलेख मिला इसके बाद? नासिक का अभिलेख। सबसे प्राचीन अभिलेख हो गया, हाथी गुफा का अभिलेख हो गया, ठीक है, नासिक का अभिलेख हो गया, ठीक है। इस नासिक का अभिलेख किसने किसने बनाया था? गौतम बलश्री। किसने? गौतम बलश्री ने इस नासिक के अभिलेख को बनाया था। किसने? गौतम बलश्री ने इस नासिक के अभिलेख को बनवाया था, ठीक है। इसमें जूनागढ़ का एक और है इसमें, मतलब अभिलेख कौन कौन से अपने और हैं अभी। जूनागढ़ का अभिलेख, जूनागढ़ अभिलेख, यह अभिलेख किसने बनाया था? रुद्र दमन, रुद्र दमन, रुद्र दमन ने जूनागढ़ का अभिलेख बनाया था। पांचवा प्रयाग स्तंभ लेख, ठीक है, ये किसने बनवाया था? प्रयाग स्तंभ अभिलेख ये बनवाया था समुद्रगुप्त ने।
किसने? समुद्रगुप्त ने किसका? प्रयाग स्तंभ अभिलेख किसने बनवाया था? समुद्रगुप्त ने बनवाया था। जूनागढ़ का अभिलेख किसने बनवाया था? रुद्रदामन ने बनवाया था। हाथी गुफा अभिलेख किसने? कलिंग के राजा ने बनवाया था। नासिक का अभिलेख गौतम बलश्री ने बनवाया था। सबसे प्राचीन एशियाई माइनर जिसे बोगाज बोगाज कोई कहते हैं। इसमें चार देवताओं का वर्णन किया, इंद्र देवता, वरुण देवता, मित्र देवता, नासत्य देवता, ठीक है। अभिलेख के बाद अभी जो पढ़ चुके हैं अभी, और इसके बाद और अभिलेख पढ़ेंगे, ठीक है। कितने? पांच अभिलेख ये हो गए, ठीक है। छठवां भी एलोहा, छठवां अभिलेख एहल्त अभिलेख, एहल्त का अभिलेख इसे किसने बनाया? पुलकेशन द्वितीय ने। किसने? पुलकेशन, पुलकेशन, पुलकेशन द्वितीय ने एलोत का अभिलेख बनवाया था, ठीक है। सातवां किसके? मंदसौरा, मंदसौरा अभिलेख ये किसने बनवाया था? ये बनवाया था मालवा नरेश, ठीक है, मालवा के नरेश। किसके? मालवा के नरेश यशोदा वर्मन, यशोवर्मन, यशोवर्मन ने इस अभिलेख को बनवाया था। कौन सा? मालवा के अभिलेख, जिसका नाम क्या था? मंदौर सौरा, ठीक है। आठवां कौन सा है? ग्वालियर का अभिलेख, इसको किसने बनवाया था? तो प्रतिहार नरेश, प्रतिहार नरेश, प्रतिहार नरेश भोज ने। किसके? ग्वालियर के अभिलेख को किसने बनाया? प्रतिहार नरेश भोज ने ग्वालियर के अभिलेख को बनाया था। इन मतलब इनके बारे में खत्म हो गए। ऐतिहार अभिलेख को किसने? पुलकेशन द्वितीय ने बनवाया था। मंद मंदसौर अभिलेख को किसने? मालवा नरेश यशोदा वर्मन ने बनवाया था। ग्वालियर के अभिलेख को प्रतिहार नरेश भोज ने बनवाया था, ठीक है। ये हो गए अभिलेख अपने खत्म। आठ अभिलेख थे जो कि खत्म हो गए। इनके द्वारा से मिली गई जानकारी से क्या मतलब lucent के सामान्य ज्ञान के बारे में और जानकारी मिलती है, ठीक है। अब क्या पढ़े अपन? सिक्के के बारे में, ठीक है, सबसे प्राचीन। अब पढ़ेंगे अपन सिक्के के बारे में, ठीक है। इसमें प्राचीनतम साहित्य कौन सा है?
सबसे प्राचीनतम साहित्य कौन सा है? आहत, जिसे कहा कहा जाता था, जिसे आहत को क्या कहते थे? कहा, ठीक है। इसमें प्राचीन मतलब सबसे पहले प्राचीन सिक्कों को आहत कहते थे। किस प्राचीन भाषा में क्या कहते थे? आहत कहते थे, कहा, ठीक है। इतिहास में कहा, कहा। और साहित्य में, साहित्य में कासाण कसपाण कहा, ठीक है। किसमें? साहित्य में सिक्कों को क्या कहेगा? कस आपरण, कस आपरण कहा गया। किसमें? साहित्य में। प्राचीन, प्राचीनतम में कहा गया आहत कहा गया, सिक्कों को आहत कहा गया, ठीक है, ठीक है। अरी मिंडू, अरी कमेरिंडू, ठीक है। ये कहता है अमी कमेरिंडू पुदुचेरी, जिसको पुदुचेरी कहते हैं। इसमें क्या हुआ? सिक्के के साक्ष्य मिले। क्या मिले? सिक्के के साक्ष्य मिले। कौन से सिक्के के साक्ष्य मिले? इसमें रोमन सिक्के के साक्ष्य मिले, रोमन सिक्के। इसमें क्या हुआ? रोमन सिक्के मिले, ठीक है। कहाँ पे मिले? कहाँ? पंडुचेरी, जैसे अर्क, अर्क, अरिकमेडु कहा गया, जैसे वो पौंडुचेरी में स्थित है। मतलब पौंडुचेरी को पहले अर्कमेडु कहा जाता था, जिसमें रोमन सिक्के मिले, ठीक है, रोमन के सिक्के मिले, ठीक है। ये चीज़ हो गई, ठीक है। कहाँ कहाँ पर कौन कौन से सिक्के मिले। अब सबसे पहला सोने का सिक्का किसने चलवाया? पहला सोने का सिक्का, सबसे पहले सोने के सिक्के किसने चलवाए? किसने चलवाया? सबसे भारत यूनानी, हिंदू यूनानी ने। किसने? हिंद यूनानी। क्या चलवाया? सबसे पहले सोने के सिक्के चलवाए। किसने? हिंद यूनानी ने सबसे पहले किसके? सोने के सिक्के चलवाए। और सबसे ज़्यादा सोने के सिक्के किस उसमें चलवाए? सबसे ज़्यादा गोल्ड के सिक्के किस काल में चले? गुप्त काल में सबसे ज़्यादा, गुप्त काल में सबसे ज़्यादा सोने के सिक्के चले। गुप्त काल को सबसे अमीर, मतलब इसमें सबसे ज़्यादा धनीवान लोग रहते थे, ठीक है। इसके बाद, इसके बाद शुद्ध सोने के सिक्के किसने चलवाए? शुद्ध सोने के सिक्के किसने चलवाए? कुषाण वंश ने।
कुषाण वंश के शासक ने, ठीक है। अब इसको समझते हैं। सबसे पहले सोने के सिक्के हिंद यूनानियों ने चलवाए, ठीक है। इसके बाद सबसे ज़्यादा सोने के सिक्के, सबसे नहीं, सबसे पहले सोने के सिक्के हिंद यूनानियों ने चलाए। सबसे ज़्यादा किसने? गुप्त गुप्त लोगों ने चलाए। और शुद्ध सोने के मतलब प्योर गोल्ड के कुषाण वंश ने चलवाए। जो इतने प्योर थे, मतलब बहुत ज़्यादा ही प्योर सिक्के इन्होंने चलवाए, ठीक है। lucent भाग चार में बस इतना ही था। अब इसके बाद अपन पढ़ेंगे ऐतिहासिक काल, ठीक है। अब अपन प्रागैतिहासिक काल के बारे में पढ़ेंगे। अब इसके बारे में देखना, प्राग ऐतिहासिक जिसे क्या कहते हैं, पाषाण काल, पाषाण काल, प्राग ऐतिहासिक काल है। इसमें क्या पढ़ेंगे, जिसको अपन pre history era, pre history era कहते हैं, ठीक है। इसमें पाषाण काल, ठीक है, अर्ध अर्ध ऐतिहासिक काल, अर्ध ऐतिहासिक काल और ऐतिहासिक काल, ठीक है, ऐतिहासिक काल कहा गया, ठीक है। ये अपन तीन भागों में बांट देंगे, ठीक है। अब इसमें क्या है, इसमें पूछा गया कि पाषाण, ऐतिहासिक, अर्ध ऐतिहासिक और ऐतिहासिक काल को तीन भागों में बांट में इनकी तुलना कर रहे हैं अपन, ठीक है। इसमें क्या करेंगे, विवरण, इसका लिखित विवरण, इसमें लिखित विवरण विवरण नहीं मिला, ठीक है। इसका लिखित विवरण है, इसका भी लिखित विवरण है, किसका, पाषाण काल का लिखित विवरण नहीं दिया गया और ऐतिहासिक काल का लिखित विवरण दिया गया, ऐतिहासिक काल का भी लिखित विवरण दिया गया, ठीक है। और इसका कितने से कितना टाइम पीरियड था, पैंतीस हजार बीसी से पच्चीस सौ बीसी तक। इसका टाइम पीरियड कितना था, पच्चीस सौ बीसी से पंद्रह सौ बीसी। इसका पंद्रह सौ बीसी से दो सौ, सॉरी दो सौ, सॉरी, छः सौ, छः सौ पचास एडी तक, ठीक है। ये तीन भागों में विभक्त था, ठीक है। इसका भी टाइम पीरियड दे दिया, इसका भी टाइम पीरियड दे दिया, ये तीन भागों में बट गया था, ठीक है। इसमें पत्थरों, इसमें सबसे ज़्यादा किसका प्रयोग मिला? पत्थरों के प्रयोग के आधार पर, पत्थरों के प्रयोग के आधार इसमें सबसे ज़्यादा इसका वो मिला। हड़प्पा सभ्यता, हड़प्पा सभ्यता, इसमें सबसे ज़्यादा हड़प्पा सभ्यता या सिंधु सभ्यता में इसका प्रयोग मिला। किसका? हड़प्पा सभ्यता और सिंधु सभ्यता में इसका सबसे ज़्यादा प्रयोग मिला। और इसका प्रयोग कहाँ पे हुआ? छः सौ सैंतालीस ईस्वी में हर्षवर्धन के राज्य तक इसका क्या हुआ, इसका प्रयोग चला, ठीक है। पत्थर के, इसमें पत्थरों के प्रयोग के आधार पर इसका काल निर्धारित किया गया। इसमें हड़प्पा सभ्यता और सिंधु सभ्यता के आधार पर इसका काल निर्धारण किया गया। उसमें छः सौ सैंतालीस हर्षवर्धन के राज्य होने, मतलब राज्य इनका क्या हुआ, एक तरह के राज्य गठित हुआ था, इसके बाद इनका काल निर्धारित किया गया, ठीक है, कब से कब तक इनका हो गया, ठीक है। अपन इसके अंदर अब क्या पढ़ेंगे? पाषाण काल, ठीक है। क्या पढ़ेंगे? पाषाण काल, ठीक है, पाषाण प्रागैतिहासिक काल हो गया, ठीक है। अब पाषाण काल के बारे में क्या दिया? पाषाण काल के बारे में कुछ निम्न बातें दी गई हैं, ठीक है, कि पाषाण काल को भी कितने तीन भागों में बांटा गया, ठीक है। कौन सा? पूरा पाषाण काल, ठीक है, मध्य पाषाण काल और नव पाषाण काल, ठीक है, इनको तीन भागों में बांटा गया। किसको? पाषाण काल को तीन भागों में बांटा गया, पुरापाषाण काल, मध्य पाषाण काल और नवपाषाण काल। अब इसमें पैंतीस हजार बीसी से इसको कितना, दस हजार बीसी तक के टाइम पीरियड को क्या कहा गया? पुरापाषाण काल इसके टाइम पीरियड को कहा गया। और इसके बाद दस हजार बीसी से पाँच हजार बीसी तक के टाइम पीरियड को ये कहा गया मध्य पाषाण। और पाँच हजार बीसी से ढाई हजार बीसी तक के कार्यकाल को क्या कहा गया? नवपाषाण काल कहा गया। ठीक है, इसमें इसमें भोजन करने के लिए ये क्या करते थे? शिकार। ठीक है, सबसे बढ़िया चीज़ शिकार। खाना क्या होता है, मतलब अब ये लोग क्या करते थे पुरापाषाण काल में कि मतलब इन लोगों के पास कुछ रहने वहने कपड़े वपड़े तो था, था नहीं, दिमाग वमाग इतना इन लोगों में था नहीं, तो इस शिकार करके अपना खाना इकट्ठा करते और खाना बदहोश होते थे। मतलब जहाँ जहाँ रुक गए वहीं खा पी के रख के खा, पूरा जितना खा सकते उतना खा लियो, बाकी छोड़ दिया और चले गए। ठीक है, और इसी काल में किसकी? अग्नि। इसी काल में क्या हुआ था, इन्होंने अग्नि का क्या किया था, आविष्कार किया था। मतलब इन्होंने आग जलाना सीख लिया था। इसमें शिकार खाना बदोश थे, मतलब इन्होंने खाना पीना खाया, जहाँ खाया, जो भी मारा फूटा खा पी के अपने चले गए, छोड़ के पीछे आगे बढ़ जाते थे। ठीक है, और इन्होंने आग का आविष्कार कर लिया था। मध्य पाषाण काल में इन्होंने पशुपालन, इन्होंने पशुपालन करना सीख लिया था। और इन्होंने सबसे पहला पशु कौन सा पाला था? कुत्ता। ठीक है, इन्होंने सबसे पहला पशु कुत्ता पाला था। इसका साक्ष्य कहाँ मिला? इसका साक्ष्य एमपी, इसका साक्ष्य एमपी के आदमगढ़ में। इसका साक्ष्य कहाँ मिला? एमपी के आदमगढ़ में। और राजस्थान के बिगौरा, राजस्थान के बिगौरा में इसके साक्ष्य मिले कि इन्होंने पशु पालना और और, और क्या बोलते पशु पाला पालन करते थे। और इन्होंने कुत्ते को भी सबसे पहला वो पशु ना। इनके औजार क्या थे? औजार, इनके औजार थे पत्थर। इसके इनके औजार किसके बने होते थे? पत्थर के बने थे। इसकी इन पत्थरों के औजार की खोज किसने की थी? इन पत्थरों के औजार की खोज की थी रॉबर्ट ब्रूस, रॉबर्ट ब्रूस ने इनके पत्थर के औजारों की क्या की थी, एक तरीके से खोज की थी। इन्होंने चित्रकला का भी इन्हें शौक था। किसका? चित्रकला का। इनका माध्यम चित्रकला भी था। इनके चित्रकला के माध्यम से इन्होंने, ठीक है, इन्होंने बहुत सी चीज, इसकी प्राचीनतम साक्ष्य किसमें? प्राचीनतम, सबसे प्राचीनतम साक्ष्य किसका मिला? भीम बेटा का, जो कि एमपी में स्थित है, ठीक है। वहाँ पे इनका क्या मिला? इसका साक्ष्य मिला। और नवपाषाण काल के बारे में पढ़ेंगे। इसमें इन्होंने क्या किया था? इन्होंने कृषि करना सीख लिया था, खेती बाड़ी करना क्या कर लिया था इन्होंने, सीख लिया था। और पहिए का भी आविष्कार कर लिया था इन्होंने, पहिए का आविष्कार और कृषि करना सीख लिया था। और उनकी सबसे पहली फसल, ठीक है, इन्होंने फसल में गेहूं और चावल, सॉरी जौ, गेहूं और जौ की सबसे पहले इन्होंने खेती की। इसका साक्ष्य कहाँ मिला? इसका साक्ष्य मिला मेहरगढ़। इसका साक्ष्य कहाँ मिला? इसका साक्ष्य मिला मेहरगढ़ के, जो कि बलूचिस्तान में है, जो कि कहाँ पे है? बलूचिस्तान में है, ठीक है। और चावल का कहाँ मिला? चावल का साक्ष्य कहाँ मिला? ये मिला एमपी के कोहिल्डा हावा, कोहिल्डा हावा में इसका एमपी के साक्ष्य मिला। जौ को मतलब चावल भी कहते हैं, ठीक है। ये हो गया अपना पाषाण काल, ठीक है। इसमें क्या हुआ, जे हो गया। अब इसमें एक अलग और पॉइंट है, ठीक है। इसमें क्या है, प्रथम औजार कौन सा था? प्रथम औजार, इनका प्रथम औजार क्या था? कुल्हाड़ी। उनका प्रथम औजार कौन सा था? कुल्हाड़ी। वो पहली धातु कौन सी थी? प्रथम धातु तांबा, इनको प्रथम धातु। और इसका सबसे प्राचीनतम मनुष्य की, मतलब मनुष्य का प्राचीनतम साक्ष्य कहाँ मिला? सबसे प्राचीनतम साक्ष्य कहाँ पर मिला? कहाँ पर मिला? नर्मदा घाट पर। किसका? मनुष्य का।
सबसे प्राचीनतम साक्ष्य मिला। किसका? मनुष्य का सबसे प्राचीनतम साक्ष्य कहाँ मिला? नर्मदा घाटी पर इसका मनुष्य का सबसे प्राचीनतम साक्ष्य मिला। ठीक है फ्रेंड्स, ज़्यादा से ज़्यादा लोगों को ऐड करें, आपकी क्लास रोज़ शाम को सात बजे मिल जाएगी। ठीक है, सात बजे नहीं सॉरी छः बजे आपको रोज़ शाम को इसकी क्लास मिल जाएगी। फ्रेंड्स ज़्यादा से ज़्यादा लोगों को ऐड करें, ठीक है, क्योंकि आप ज़्यादा लोगों को जोड़ेंगे तभी इसमें क्लास में और आगे पढ़ाया जाएगा।